So hello and welcome back to my channel Black Window Family guys, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होगा, आगे बढ़िया रहना। सो भाई लोग, इस वीडियो में आज आप लोग को बताएंगे कि गाइस आपके पास भी अगर Poco x3 का डिवाइस है और आपने अभी नया नया खरीदा या फिर पहले से ही खरीदा तो उसको आपको समझ में नहीं आ रहा उसमें क्या sensitivity सेटिंग और क्या dpi रखना है। जी हाँ, इसमें आपको dpi भी बताऊंगा कि क्या dpi भी रखना है इसमें, अगर आपको जनरल ज़्यादा करना है और मूवमेंट फास्ट करना हो। और हाँ भाई लोग, मैं जितना बताऊँगा सिर्फ उतना ही करना, ना कम करना ना ज़्यादा करना, ठीक है। जैसे जैसे मैं अप्लाई करूँगा वैसे वैसे अप्लाई करना। और अगर आप जैसे जैसे मैं बताऊँगा अगर सेम सेटिंग कर ले तो अपना Poco x3 में भाई लोग एकदम auto headshot मारोगे, बिल्कुल auto headshot एकदम हेड पे जाके चिपक जाएगी। बस थोड़ा सा आपको वन टैप और ड्रैग मारने आना चाहिए, ठीक है, नहीं तो मतलब थोड़ा सा ड्रैग और वन टैप तो आपको मारना आना ही चाहिए, ठीक। और ये वीडियो भाई लोग मैं जो OB26 का अपडेट आया उसके बाद में बना रहा हूँ, तो ये काफ़ी लेटेस्ट वीडियो होने वाली है, तो शुरू से लेकर अंत तक देखना। और मैं यहाँ पे ज़्यादा लेट नहीं करता हूँ और चलता हूँ अपना मोबाइल गेम में, ठीक है, और वहाँ पे सेटिंग ओपन करते हैं अपना गरेना का। सो भाई लोग, जैसे कि मैं अपना गेम को ऑन कर लिया और यहाँ पे आ गया अपना गेम का स्क्रीन पे। तो भाई लोग आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहता हूँ कि गाइज आप लोग में से बहुत लोग सोचते हो कि भाई लोग कि मोबाइल में थोड़ा अच्छा रैम होगा तो अच्छा गेम प्ले चलेगा, बट ऐसा नहीं है। आज के मतलब अभी जितने भी फ़ोन निकल रहे हैं उसमें गाइस रैम मैटर नहीं करता, आपके पास अच्छा प्रोसेसर होना चाहिए, जो कि Poco x3 में काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, जो कि सेवन थर्टी टू जी का प्रोसेसर है, जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है। तो इसके बारे में नो डाउट आपको कुछ भी नहीं सोचना। सो भाई लोग यहाँ पर ज़्यादा बात नहीं करते और चलते अपना सेटिंग पर। और यहाँ पर थोड़ा बेसिक सेटिंग बता देता हूँ। बेसिक सेटिंग में भाई लोग यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग इसके बारे में नहीं जानते, बट जिसमें नॉच वाला डिस्प्ले है उसमें गाइज आपको नॉच को हमेशा ऑफ रखना है, कभी भी ऑन करके नहीं रखना है। और इसका मैं बता देता हूँ इसका कारण, क्योंकि गाइज यहाँ पे बड़ा स्क्रीन होने के कारण नॉच होता है, तो नॉच को अगर आप ऑन करोगे ना तो इसमें एक प्रॉब्लम आती है, अगर जहाँ आप टच करोगे वहाँ परफेक्टली टच नहीं होगा, उसका थोड़ा बगल में टच होगा, जो कि आप कुछ करो कहीं और टच करोगे और कुछ और वर्क करेगी, ठीक है, टच रिस्पॉन्स सही से काम नहीं करेगी। तो हमेशा इसमें नॉच को ऑफ रख के खेलना, ये बहुत ही बढ़िया रहेगा आप लोग के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जैसे कि इसके बाद थोड़ा ग्राफिक बताता हूँ, उसके बाद sensitivity बताऊंगा, उसके बाद dpi, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा ग्राफिक देख लेते हैं, क्योंकि गाइज एक लेटेस्ट प्रोसेसर सेवन थर्टी टू जी का प्रोसेसर है, जो कि बहुत ही अच्छा गेमिंग प्रोसेसर है, ठीक है। तो इसमें ग्राफिक क्या रखना है, तो इसमें नो डाउट कभी भी आपको स्टैंडर्ड और स्मूथ के बारे में सोचना ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हमेशा अल्ट्रा रखना है, रिफ्रेश रेट को हाई रखना है, और यहाँ पे शैडो ऑन कर देना है और हाई एफपीएस को हाई कर देना, एफपीएस हाई कर देना, ठीक है। नॉर्मल कभी भी नहीं रखना है इसमें, अगर आप नॉर्मल रखोगे तो आपका फ्रेम लैग गेम चिपकती हुई आपको दिखेगी, ठीक है। तो अभी जैसे सेटिंग बता रहा हूँ सेम सेम वही सब कॉपी करना, जो अगर आप अपने से करोगे तो सेटिंग ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो मैं जितना बता रहा हूँ उतना ही करो। यहाँ पे फिर कंट्रोल में थोड़ा बता देता हूँ अपना कस्टम एचयूडी और गाइज auto headshot और आपका मूवमेंट फास्ट होने के लिए एक अच्छा कस्टम एचयूडी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे देख सकते हो नॉच डिस्प्ले में क्या मतलब ये वाला जो कस्टम एच है, बहुत ही बढ़िया है। इसमें अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो ना भाई लोग, बहुत खतरनाक मूवमेंट आपका फास्ट हो जाएगा और आप एकदम बहुत ही फास्ट गेम प्ले दे पाओगे। यहाँ पे देख सकते हो जैसे जैसे, और यहाँ पे ग्लूवल हमेशा सजेस्ट करूँगा कि आप यहीं पे रखना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है ना गाइस, सीटअप और ग्लूवल फास्ट लगा सकते हो, बहुत ही फास्ट, ठीक है, मोबाइल में। सो भाई लोग यहाँ पे आप रोक के या फिर वीडियो को स्लो करके सेम अपना अप्लाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ अगर आप अप्लाई कर लेते हो उसके बाद चलना आपको sensitivity सेटिंग पे। अब जैसे कि मैं अपना sensitivity सेटिंग पे आ गया हूँ तो यहाँ पे sensitivity सेटिंग क्या रखना है। सो गाइज यहाँ पे मैंने जीरो करके रखा है आप लोग को दिखाने के लिए। तो यहाँ पे जनरल जनरल गाइज हमेशा आपको हंड्रेड रखना है। जनरल अगर आप कम रखते हो तो आपका गेम में गाइज जो मूवमेंट होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और मूवमेंट गेम प्ले आप नहीं दे पाओगे, किसी भी गेम में मूवमेंट नहीं दिखा पाओगे। तो यहाँ पे जनरल को कभी भी कम नहीं रखना, इसको हंड्रेड रख देना, इसको कभी भी कम नहीं रखना। उसके बाद रेड डॉट आ जाता है तो रेड डॉट को गाइज 95 रखना है, 95 से एक ज़रा आगे ना पीछे गाइज 95 ही रखना है, ठीक है। अब टू एक्स स्कोप और फोर एक्स के बारे में बताता हूँ, दोनों को हंड्रेड रख देना है, दोनों को बिल्कुल हंड्रेड कर देना है, क्योंकि गाइज इसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि गाइस जब भी आप स्कोप खोलते हो तो उसका जो sensitivity होता है वो थोड़ा घटता है, तो आप अगर इसको बढ़ा दोगे तो उसका sensitivity मेंटेन हो जाएगा, तो फिर इसको बढ़ा के रखना, ठीक है। तो इसीलिए मैं बताया कि इसको बढ़ा के रखना। अब आगे देखिए यहाँ पे ए डब्ल्यू, और भाई लोग एक बात जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वही वही सेटिंग अप्लाई करना है। ए डब्ल्यू एम स्कोप को गाइस आपको 50 पे रखना है। अगर आप स्नाइपिंग करके चलाते हो तो आपको 100 रखना, नहीं तो आप गन चेंज करके चलाते हो वन शॉट वन शॉट तो आप यहाँ पे 50 पे रखना है, ठीक है, 50 या तो 50 से कम रखना है। और जो भाई लोग तो गाइस जीरो पे चलाते हैं क्योंकि वो लोग पीसी में खेलते हैं। और उसके बाद फ्री लुक को यहाँ पे फ्री लुक का भी वही सेम मतलब सिचुएशन क्रिएट होता है, उसको भी 50 पे रखना है, ठीक है। 50 पे ये वाला एक नंबर रहेगा आपका फ्री लुक अगर आप यूज़ करते हो तो। उसके बाद यहाँ पे ऑटो पिक वगैरह थोड़ा सा देख लो किस टाइप का है मेरा। और सो गाइज अब इसके बाद बताते हैं आप लोग को dpi क्या रखना है। तो इस वीडियो में आगे आपको dpi बताया जाएगा, तो इस वीडियो में बने रहना।
सो भाई लोग बात करें इसकी dpi का, तो भाई लोग इसमें 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले दिया हुआ रहता है। तो इसमें भाई लोग मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इसमें dpi use नहीं करना है। गाइस लोग भाई लोग बहुत सारे ऐसा होता है कि dpi बस नाम सुन लिया तो यूज़ करना है तो करना है, लेकिन भाई लोग मैं बता दूँ इस फ़ोन में ऑलरेडी इसका काफ़ी बढ़िया रिफ्रेश रेट और आ, मतलब ट्वेंटी वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले दिया, तो इसमें भाई लोग आपको dpi लगाने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपका गेम प्ले ऐसा ही बहुत फास्ट चलेगा, बहुत फास्ट मूवमेंट होगा। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, बाय गाइस।